रामगढ़ में सियासी जंग तेज करते हुए सरपंच शकुंतला सैनी ने सभी वार्ड पंचों और ग्रामीणों को साथ लेकर एस डी एम कैलाश शर्मा के खिलाफ प्रताड़ित करने और विधायक साफिया जुबेर की मिलीभगत से ग्राम पंचायत द्वारा जारी तीन सौ पट्टे निरस्त कर देने और राज्य सरकार के नोटिफिकेशन की अवहेलना करते हुए नगरपालिका चेयरमैन पद पर सरपंच शकुंतला सैनी को न देते के विरोध में रामगढ़ थाना अधिकारी रामनिवास मीणा के समक्ष रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए पेश की है। सरपंच पति बलीराम सैनी ने बताया कि शकुंतला सैनी बाईस जनवरी दो हज़ार बीस को रामगढ़ ग्राम पंचायत की सरपंच निर्वाचित हुई थी। उसके बाद राज्य सरकार द्वारा नोटिफिकेशन में रामगढ़ ग्राम पंचायत को नगर पालिका घोषित कर दिया। उसके बाद आठ जून दो हज़ार इक्कीस को नया नोटिफिकेशन जारी किया, जिसमें ग्राम पंचायत की जनसंख्या अधिक है वहां के सरपंच को व दूसरे नंबर की ग्राम पंचायत सरपंच को वाइस चेयरमैन पद और सभी वार्ड पंचों को नगर पालिका सदस्य घोषित करने को आदेश जारी किए। लेकिन छवि खराब करने की नियत से विधायक साफिया जुबेर व एस डी एम कैलाश शर्मा द्वारा कूट रचित योजना से कागज तैयार करवा फर्जी शिकायतकर्ता के आधार पर ग्राम पंचायत द्वारा जारी तीन सौ पट्टे निरस्त कर दिए और नगर पालिका अधिशासी अधिकारी का पद तहसीलदार को सौंप दिया। शासक एस डी एम कैलाश शर्मा को नियुक्त कर दिया गया। रामगढ़ थाना अधिकारी ने बताया कि इस बारे में एस डी एम कार्यालय से दस्तावेज मंगाए हैं, जिससे प्रथम दृष्टया में मालूम चलता है कि एस डी एम ने अपनी तरफ से कोई कार्यवाही नहीं की है।
आज रामगढ़ ग्राम पंचायत को जो नगर पालिका बनाया गया, जो मेरी धर्मपत्नी यहाँ की सरपंच थी, जो पार्षद जो यहाँ के मेंबर जो पंच थे, उनके साथ एक बहुत बड़ा षड्यंत्र किया गया है। वो षड्यंत्र साफिया जुबेर खान द्वारा, यहाँ के एस डी एम द्वारा। तो आज एस डी एम साफिया जुबेर के खिलाफ एक मुकदमा हम दर्ज कराने आए हैं। जिस तरह के इन्होंने एक षड्यंत्र करके नए के चेयरमैन का पद रोका, ये हमसे पैसे की भी बार बार डिमांड कर रहे हैं, प्रताड़ित कर रहे हैं। इन्होंने यहाँ हमारा ही नहीं, हमारे पूरे परिवार का भी जीना हराम कर रखा है, झूठे मुकदमे लगा के। इस नाम का, जिस नाम का व्यक्ति उपखंड अधिकारी जांच कर रहा है, इस नाम का खुर्शीद पुत्र शाह नाम व्यक्ति रामगढ़ में है ही नहीं। उसके बाद भी रामगढ़ ग्राम पंचायत सरपंच साहब ने यहाँ एक एप्लीकेशन लगाई एस डी एम महोदय को, जो एस डी एम लगाई थी, एस डी एम साहब को जो लगाई थी, उसके बाद भी इन लोगों ने उसका कोई जवाब नहीं दिया कि हमें इस नाम का व्यक्ति रामगढ़ कस्बे में नहीं रहता। उसके बाद भी जांच की गई है दोबारा। उसके बाद भी हमने इन लोगों से एस डी एम साहब को उपस्थित होकर एक एप्लीकेशन फिर दोबारा से लगाई गई। एस डी एम महोदय, इस व्यक्ति नाम का खुर्शीद पुत्र शाह नाम का आदमी यहाँ रहता नहीं। आप जो जांच कर रहे हैं वो एक षड्यंत्र किया जा रहा है हमारे खिलाफ, हमारे अध्यक्ष पद को रोका जा रहा है। एक एक षड्यंत्र करके आप लोग हमें जांच में फंसा के आप लोगों को जो आम जन को नुकसान हो रहा है, जो हमें मानहानि का क्षति पहुंच रही है, एस डी एम साहब को बार बार हमने एप्लीकेशन लगाने के बाद भी हम लोगों को नहीं बताया गया कि तुम्हारी जांच किस प्रकार से कैसे हो रही है। और इस नाम खुर्शीद पुत्र नाम का आदमी जो है वो मौके पे है ही नहीं। ये हमारे पास थाने की एफ I R करवाई, उसमें थाने से लगी हुई ये रिपोर्ट हमारे पास।
इस षड्यंत्र में कौन कौन शामिल है?
इस षड्यंत्र में यहाँ का जो विधायक साफिया खान, यहाँ उसके जो पति है जुबेर खान, वो हमसे यहाँ दुर्वेश भावना रखते हैं कि हमारी लोगों में यहाँ पकड़ है, इसलिए हमसे दुर्वेश भावना रखकर एस डी एम द्वारा यहाँ हमारे खिलाफ षड्यंत्र रचा के हमारे पद को रोका गया है, हमें प्रताड़ित किया गया है और यहाँ से हमसे बार बार पैसे की मांग की जा रही है।
इस मामले में लेकर कोई मामला पहले हाई कोर्ट में भी चल रहा है क्या?
इससे पहले मामला पहले कोई नहीं चला था, लेकिन हमने इसको लेकर एस डी एम को लेकर हमने वहां एक एप्लीकेशन लगाई थी कि इस तरह से एक झूठा ये प्रकरण में हमारा अध्यक्ष पद को, चेयरमैन पद को रोका गया है। श्रीमान से हमारा वहां निवेदन है, इसलिए हाई कोर्ट में रिट पिटीशन दायर की हुई है।
पहली बात तो ये है कि शकुंतला सैनी ने क्या शिकायत दी है उसका मुझे कोई पता नहीं। रही तीन सौ पट्टे निरस्त करने की, तो मैंने एक भी पट्टा निरस्त नहीं किया है। डी एल बी जयपुर के द्वारा डायरेक्ट डी एल बी का एक लेटर था कि कोई शिकायत हुई है जिसमें शकुंतला सैनी ने नियम विरुद्ध ग्राम पंचायत में अपने पद का दुरुपयोग करते हुए पट्टे जारी किए हैं, तो उनकी जांच मुझे सौंपी गई थी और उस जांच के तहसीलदार और बी डी ओ से संयुक्त जांच कराने पर कुछ पट्टों में इनके द्वारा अनियमितता की गई, जिसकी स्पष्ट जांच करके डी एल बी को भेज दिया गया है और वही प्रकरण एंटी करप्शन में भी शायद जा चुका है। तो इसमें मैंने कोई मैलाफाइड किया नहीं, मैंने मेरे पद का कर्तव्यों का पालन करते हुए जो भी विधि सम्मत कार्य था वो मैंने किया है।
इसमें एस डी एम साहब के ऊपर फर्जी जांच करके आरोप लगाए गए। जब इस बारे में जानकारी की गई तो उन्होंने बताया कि डी एल बी से तीस से इक्कीस का आदेश है, उसकी पालना की जांच की गई थी और जांच रिपोर्ट करके प्रेषित की गई।
मतलब एस डी एम के ऊपर आरोप गलत है, आपका कहने का मतलब ये है।
प्रथम दृष्टया आरोप झूठे लग रहे क्योंकि डी एल बी आदेश से जांच की गई।
और दूसरा उन्होंने आरोप लगाया है कि द्वारा जारी नोटिफिकेशन था उसके आधार पे सरपंच को पद पर बिठाना था नगर पालिका, वहां भी नहीं बिठाया गया उसमें।
इसकी हमारी जानकारी नहीं है, न हमारे संबंधित प्रकार।